So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे मुफाड़ भाई के बारे में।
ना।
तो आप लोग जानते हो मुफाड़ भाई का एक एल्बम आने वाला है।
में।
तो मुफाड़ भाई अभी अपने ब्रॉडकास्ट चैनल के अंदर लिखे थे हर दस दिन में एक गाना, जब तक एल्बम नहीं आता, ठीक है। तो बाकी देखते हैं मुफाड़ भाई का अगला ट्रैक कब तक देखने को मिलता है हम लोगों को और ट्रैक कैसा होता है।
तो
तो आप लोगों में से अगर कोई भी इस चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे जरूर प्रेस कर देना, ताकि आप लोगों तक ऐसा डेली हिप हॉप का अपडेट जाते रहे। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे मिंटा भाई के बारे में। तो इस फ्राइडे बंटा रिकॉर्ड्स पे मिंटा भाई का एक ट्रैक आने वाला है, इस ट्रैक का स्निपेट मिंटा भाई डाले थे, आप लोग खुद सुन लो।
जिस
हा विशेष दाबला। Minta 37 Marathi hip hop 2023 we are on top.
तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे mc stan भाई के बारे में। तो mc stan भाई अपने कुछ फोटो डालते हुए कैप्शन पे लिखे थे, लोग मतलब की बात समझ लेते हैं लेकिन बात का मतलब नहीं समझते। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे एमिवे भाई के बारे में। तो एमिवे भाई अपने स्टोरी पे लिखे थे, अगला गाना पहले स्पॉटिफाई पे जाओ फटफट फॉलो मारो पब्लिक, जिसके बाद एक तूफान की इमोजी डाले थे। और एमिवे भाई ने अपने एक फोटो पोस्ट करते हुए कैप्शन पे एक आउल की इमोजी डाले थे। और इसी पोस्ट के नीचे जो हेलाक भाई है उन्होंने दो स्केलेटन हेड की इमोजी डाले थे, जिसके बाद काफी सारे लोग हेलाक भाई से पूछ रहे हैं क्या डिस ट्रैक आने वाला है। और इसके साथ साथ काफी सारे लोग पोस्ट के कमेंट पे भी लिख रहे थे शायद से डिस ट्रैक आने वाला है।
और
बाकी देखते हैं क्या निकल कर आता है।
आप
आपको क्या लगता है क्या डिस ट्रैक आएगा या फिर नॉर्मल ट्रैक आएगा, कमेंट में जरूर बताना। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे डिवाइन भाई के बारे में।
ना।
तो जो लेजरस भाई है उन्होंने डिवाइन भाई के साथ एक फोटो पोस्ट करे थे और कैप्शन पे लिखे थे hip hop unifies the world. तो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो पे एक लाइक कर देना और एक कमेंट भी कर देना। तो इस वीडियो में तो इतना ही, मिलता है सर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.